हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम बात करेंगे LINEAR EXPANSION के बारे में। जो पिछला वीडियो था हमारा वो था थर्मल एक्सपेंशन के बारे में। अभी जो ये न्यू वीडियो होगा ये होगा LINEAR EXPANSION के बारे में, ठीक है। देखो LINEAR EXPANSION होता क्या है, मैंने पहले ही बोला था कि अगर टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे, कोई भी सिस्टम में टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होता है, वो सिस्टम एक्सपांड करेगा। सोचो एक रॉड था जिसका लेंथ था एल, ठीक है। अभी आपने क्या किया, इसमें हीट अप किया, हीट दे दिया, तो हीट देने से क्या होगा, मैंने पहले भी बोला था पिछले वीडियो में कि भाई जब हीट देंगे तो मॉलिक्यूल का बीच में क्या होता है, बॉन्ड लेंथ बढ़ जाता है, ठीक है। बॉन्ड लेंथ बढ़ने के कारण क्या होगा, बॉन्ड लेंथ जब बढ़ जाता है तो बॉन्ड लेंथ बढ़ने के कारण जो सिस्टम होता है वो एक्सपांड हो जाएगा, ठीक है। तो हमने टेम्परेचर दे दिया, सपोज हमने टेम्परेचर दे दिया डेल्टा टी, कितना टेम्परेचर दे दिया, डेल्टा टी इसमें पहले बारे में, पहले में तो इसमें जब टेम्परेचर हमने दे दिया डेल्टा टी, तो क्या होगा, इस टेम्परेचर का देने के कारण इसमें थोड़ा लेंथ का चेंजेस आया। कितना लेंथ का चेंजेस आया, सपोज डेल्टा एल, पहले कितना था, एल था, अभी जो चेंजेस आया वो चेंजेस कितना है, डेल्टा एल, ठीक है। तो ये टेम्परेचर देने में जो लेंथ का चेंजेस आया वो होगा डेल्टा एल, ठीक है, ओके। सो डेल्टा एल किसका, किससे प्रोपोर्शनल होगा, ये डेल्टा टी का प्रोपोर्शनल होगा कि भाई टेम्परेचर जितना बढ़ाएंगे हम, टेम्परेचर जितना बढ़ाएंगे तो क्या होगा, उतना लेंथ बढ़ेगा। और किससे, किसके साथ प्रोपोर्शनल होगा, देखो भाई जितना ज़्यादा बड़ा लेंथ होता है उसमें ज़्यादा चेंजेस आता है, होगा ना, जितना ज़्यादा लेंथ होगा, जितना ज़्यादा बड़ा लेंथ होगा, ठीक है, उसमें ज़्यादा चेंजेस होगा। तो इसमें से एक बात तो पक्की है ना कि भाई जो डेल्टा एल का चेंजेस होगा सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एल से, मतलब जितना ज़्यादा, अगर 2 सेंटीमीटर है तो 2 सेंटीमीटर में सपोज ये चेंजेस हुआ 0.5 सेंटीमीटर, अगर 4 सेंटीमीटर होता है तो इसका चेंजेस शायद हो सकता है कि भाई 1 सेंटीमीटर। तो जितना ज़्यादा लेंथ होगा उसमें उतना ज़्यादा चेंजेस आएगा, ठीक है। तो ये दोनों इक्वेशन को अगर हम कंबाइन करेंगे, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को, तो क्या होगा, इसमें डेल्टा एल होगा प्रोपोर्शनल, किसका प्रोपोर्शनल होगा, एल इंटू डेल्टा टी का, ठीक है। ये जो प्रोपोर्शनल होगा किसके साथ प्रोपोर्शनल होगा, ये होगा एल इंटू डेल्टा टी। इसका मतलब ये जो प्रोपोर्शनल साइन है इसको हम रिमूव करने से कांस्टेंट आता है, ये कांस्टेंट के, ये कांस्टेंट को हमने लिख दिया अल्फा, ठीक है। और ये अल्फा होता है कोएफिशिएंट ऑफ LINEAR EXPANSION। देखो LINEAR EXPANSION की एक रॉड होता है, तो ये रॉड क्या होता है, एक लाइन पे होता है, ये तो वन डायमेंशनल बॉडी है ना, तो इसलिए अगर वन डायमेंशनल बॉडी, किसी भी वन डायमेंशनल बॉडी का एक्सपेंशन होता है उसको कहते हैं LINEAR EXPANSION, ठीक है, ओके। तो और थोड़ा अच्छे से अगर बोलेंगे तो ये अल्फा क्या होता है, अल्फा होता है कि कितना लेंथ का चेंजेस हुआ, ठीक है, ओके।
कितना लेंथ का चेंजेस हुआ, किसके रिस्पेक्ट में, इसका टेम्परेचर का रिस्पेक्ट में और इसका ओरिजिनल लेंथ का रिस्पेक्ट में, यही होता है अल्फा। ओके, समझ में आया सबको? सो अल्फा कितना होता है? अल्फा होता है कोएफिशिएंट ऑफ LINEAR EXPANSION। और ये जो LINEAR EXPANSION होता है वो LINEAR EXPANSION क्या होगा? LINEAR EXPANSION होगा alpha equals to delta L by L into delta T. ठीक है, समझ में आया सबको? मुझे लगता है सब लोगों को समझ में आया। ओके, ठीक है, अगर हम एल को, फाइनल एल को लिखेंगे तो फाइनल एल कितना होगा? सोचो, अगर हम फाइनल एल को लिखेंगे तो फाइनल एल कितना होगा? एल अगर फाइनल होता है, सपोज ए एल प्राइम लिख दिया, तो एल प्राइम कितना होगा? एल तो था पहले से ही, और अभी चेंजेस कितना आया? चेंजेस आया alpha L into delta T. इसका मतलब जो एल प्राइम का इक्वेशन होगा वो हो जाएगा L into one plus alpha into delta T. यही होता है LINEAR EXPANSION का इक्वेशन कि भाई कितना टोटल लेंथ का इंक्रीज, जो फाइनल लेंथ हो गया उसको हम कहेंगे अल्फा, सॉरी एल प्राइम, और जो एल प्राइम होगा वो होगा L into one plus alpha delta T. ठीक है, ओके।